राज्य मंत्री ग्रामीण विकास भारत सरकार साध्वी निरंजन ज्योति ने सर्किट हाउस सभागार में बैठक कर अधिकारियों को निर्देश दिए कि जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ पात्र व्यक्तियों को अनिवार्य रूप से मिलना चाहिए और जन चौपाल के माध्यम से लाभ वितरण कार्यक्रम में माननीय जनप्रतिनिधियों को सम्मिलित किया जाए। ग्रामीण विकास राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति आज झांसी पहुँची, जहाँ उन्होंने प्रेस वार्ता कर कृषि विधेयक के बारे में विस्तार से चर्चा की। उन्होंने बताया कि इस विधेयक में किसानों को कई प्रकार की सहूलियत दी गई है। अब किसान को अपना अनाज बेचने के लिए बिचौलियों की आवश्यकता नहीं होगी। अब किसान अनाज कहीं भी बेचने के लिए पूर्ण रूप से स्वतंत्र है। ना तो मंडी समाप्त की जाएगी और ना ही एमएसपी को हटाया जाएगा। निरंजन ज्योति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हुए बताया कि भारतीय जनता पार्टी सरकार ने गरीब और किसानों को भूखा न सोने के लिए कई प्रकार की सहूलियत प्रदान की। लॉकडाउन में गरीबों को भरपूर राशन पानी की सुविधा मुहैया कराई गई। इसके अलावा आर्थिक सहायता भी प्रदान की गई। सरकार ने बेहतरीन चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराई है। इस महामारी से बड़े-बड़े देशों की स्थिति गड़बड़ा गई है। वहीं भारत में मृत्यु दर बहुत कम रही। हाथरस कांड को लेकर साध्वी निरंजन ज्योति ने बताया, इस मामले में मुख्यमंत्री स्वयं हर एक बात को संज्ञान में ले रहे हैं। जो भी दोषी हैं उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। साथ ही विपक्षी दलों पर निशाना साधते हुए कहा, इस मामले में विरोधी पार्टियाँ राजनीतिक लाभ उठाने का प्रयास कर रही हैं। अगर राहुल और प्रियंका गांधी में इतनी हिम्मत है तो वे राजस्थान, पश्चिम बंगाल हर जगह जाकर बेटियों को न्याय दिलाए। साध्वी निरंजन ने कहा, कांग्रेस पार्टी हर बात का विरोध करती है, चाहे वो कोई भी देश हित का मुद्दा रहा हो या राफेल मामले का कांग्रेस पार्टी ने पुरजोर विरोध किया। और वहीं राफेल आज चाइना को आईना दिखा रहा है। प्रेस वार्ता के बाद साध्वी निरंजन ज्योति ने वृक्षारोपण कर लखनऊ वापसी की।
मंडी खत्म होगी और हमारी सरकार ने ई मंडी से जोड़ने का और काम किया है। ना कोई मंडी खत्म होगी, ना कोई किसान की एमएसपी खत्म होगी। हाँ, खत्म कुछ हो रहा है तो उनकी ज़मीन खिसक रही है जो विरोध कर रहे हैं।
आपके सहयोगी दल क्यों छोड़ रहे हैं आपको?
देखिए, मेरी पार्टी का घोषणा पत्र है, हमने उसको लागू किया है, किसानों के हित में लागू किया है। अब वो अपने राजनीतिक हित में उनको कुछ लग रहा होगा तो अपन छोड़ के चलेंगे।
एक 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 आरोप और लगा आपके सरकार पे कि किया तो, तो मात्र डेढ़ रुपए एक दिन का आ रहा है।
तो ये जवाब तो वही दे सकते हैं ना।
तो क्या ये डेढ़ रुपए एक दिन आरोप लगा रहे अपोजिशन वाले, क्या डेढ़ रुपए एक दिन के हिसाब से काफी था उनके लिए?
मैं आपके माध्यम से उनसे पूछना चाहती हूँ, जहाँ जहाँ उनकी सरकारें हैं, यदि केंद्र ने इतना दिया था तो आप और मिला के उसमें दे देते ना। हम किस उसी गरीब को, उसके पास राशन कार्ड है, हम राशन दे रहे हैं, गैस सिलेंडर उसको गैस चूल्हा दे रहे हैं, उसी को पाँच सौ रुपया दे रहे हैं। यदि उसके पास एक बिस्वा भी खेती है, एक बीघा भी खेती है, उसको हम खाते में पैसा दे रहे हैं, हम दे रहे हैं। अब नज़रिया अलग है, टेबल में गिलास आधा भरा रखा है तो खाली तो नहीं है ना। अब किसी की खाली में निगाह जा रही तो मैं क्या करूं? हमने दिया कोरोना काल में।
झांसी से Manish Ali की रिपोर्ट।